नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महाराष्ट्र में हॉस्टल के चौवालीस छात्र एक साथ मिले कोरोना पॉजिटिव। महाराष्ट्र में कोरोना वायरस संक्रमण की स्थिति चिंताजनक बनी हुई है। बता दें, इस बीच राज्य के लातूर शहर से एक बड़ा मामला प्रकाश में आया है। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक महाराष्ट्र के लातूर शहर में हॉस्टल से एक साथ चौवालीस छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी ने इस मामले की जानकारी साझा की है। जानकारी के मुताबिक संक्रमित सभी छात्रों को लोकल क्वारंटीन सेंटर भेज दिया गया है, जहां सभी का इलाज किया जा रहा है। रांची के मोराबादी में चल रही सेना बहाली में पकड़े गए छह फर्जी अभ्यर्थी। रांची के मोराबादी मैदान में 10 मार्च से आर्मी में बहाली चल रही है। इसमें छह फर्जी अभ्यर्थी पाए गए हैं। बता दें, पकड़े गए इन अभ्यर्थियों के पास से दिल्ली, बिहार और मध्य प्रदेश के जाली सर्टिफिकेट बरामद किए गए हैं। इन अभ्यर्थियों को बिहार और मध्य प्रदेश के दलालों ने फर्जी सर्टिफिकेट मुहैया कराया था और सेना में बहाल कराने का साझा दिया था। इतना ही नहीं, इनसे पैसे की वसूली भी की गई थी। इन सभी अभ्यर्थियों को लालपुर थाने की पुलिस को सौंप दिया गया है। कोरोना टीकाकरण में लाए गति केंद्र सरकार। केंद्र सरकार ने झारखंड में टीकाकरण की गति दोगुनी करने का निर्देश दिया है। वर्तमान में झारखंड में औसतन रोज 22 से बत्तीस हजार डोज की खपत हो रही है। बता दें, केंद्र के निर्देश के बाद इसे बढ़ाकर चौवालीस से पचास हजार डोज तक टीकाकरण करना है। इसे लेकर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में बुधवार को टीकाकरण के लिए बनी स्टीयरिंग कमेटी की बैठक हुई। प्राथमिक शिक्षकों के बारे में सरकार का बड़ा फैसला। प्राथमिक शिक्षकों की गृह जिले में वापसी के लिए राज्य सरकार नियुक्ति नियमावली में संशोधन करेगी। बता दें, मथुरा महतो के सवाल के जवाब में संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सदन को यह भरोसा दिलाया है। मथुरा महतो ने ध्यानाकर्षण में इस मामले को उठाते हुए प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षक शिक्षिकाओं को वरीयता के आधार पर गृह जिला में स्थानांतरित करने की मांग की थी। उन्होंने इससे जुड़ी वर्तमान नियमावली को शिथिल किए जाने का मामला भी उठाया। विश्वविद्यालय के शिक्षकों को खुशखबरी। राज्य के विश्वविद्यालय के शिक्षकों को अभी शीघ्र ही सातवें वेतनमान के अनुसार चिकित्सा तथा आवास भत्ता मिलेगा। बता दें, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने कहा है कि विश्वविद्यालय शिक्षकों को सातवें वेतनमान के अनुसार चिकित्सा भत्ता एवं आवास भत्ता देने की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है। बता दें, विभाग ने यह जानकारी विधायक राज सिन्हा द्वारा पूछे जाने वाले अल्पसूचित प्रश्न के जवाब के रूप में दी है। 2024 तक 9.23 लाख ग्रामीण घरों तक पाइपलाइन से पानी पहुंचाने का लक्ष्य। 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवारों के घर तक शुद्ध पेयजल पहुंचाना है तो लंबी लकीर खींचनी होगी। इसी सोच को आधार बना राज्य सरकार ने अगले वित्तीय वर्ष में 9.23 लाख ग्रामीण घरों तक पाइपलाइन से पेयजल आपूर्ति का लक्ष्य तय किया है। बता दें, यह लक्ष्य अब तक जल जीवन मिशन के तहत हासिल उपलब्धियों का तकरीबन डेढ़ गुना है।
झारखंड में तीस हजार तक वेतन वाले पद स्थानीय लोगों के लिए होगी आरक्षित। झारखंड सरकार प्रदेश में खुलने वाली निजी कंपनियों में पचहत्तर फीसद आरक्षण स्थानीय लोगों के लिए सुनिश्चित करवाना चाहती है और इसके लिए विधानसभा में बिल लेकर आने की योजना है। बता दें, बिल पास होने के बाद यह कानून का रूप लेगा, लेकिन इससे पूर्व कैबिनेट की अनुमति आवश्यक होगी। इसी उद्देश्य से श्रम विभाग ने कैबिनेट के लिए प्रस्ताव तैयार किया है। सूत्रों के अनुसार तैयार प्रस्ताव में तीस हजार रुपये तक की तमाम नौकरियों में स्थानीय लोगों के लिए पचहत्तर फीसद आरक्षण का प्राविधान होगा। हरियाणा में महिलाओं से ट्रैक्टर खिंचवाने का बीजेपी ने किया विरोध। हरियाणा में कांग्रेस नेता भूपेंद्र सिंह द्वारा ट्रैक्टर खिंचवाने का प्रकरण तूल पकड़ता जा रहा है। बता दें, बुधवार को रांची में भाजपा महिला मोर्चा ने महिलाओं से ट्रैक्टर खिंचवाने की घटना के विरोध में जुलूस निकालकर प्रदर्शन किया। महिला मोर्चा के सदस्यों ने झंडा बैनर के साथ कांग्रेस के खिलाफ नारेबाजी करते हुए अल्बर्ट एका चौक होते हुए प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के समक्ष विरोध मार्च किया। स्वास्थ्य सचिव का सख्त निर्देश, निजी अस्पताल बढ़ाए टीकाकरण। केंद्र के निर्देश पर झारखंड सरकार कोरोना टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने में जुट गई है। बता दें, इसे लेकर स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने गुरुवार को आयुष्मान भारत योजना से सूचीबद्ध सभी निजी अस्पतालों को कोरोना का टीकाकरण बढ़ाने के निर्देश दिए। बता दें, सभी अस्पतालों के संचालकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हुए उन्होंने इसे प्राथमिकता देने को कहा। साथ ही उन अस्पतालों को शीघ्र टीकाकरण शुरू करने का निर्देश दिए जो अभी शुरू नहीं कर सके हैं। झारखंड में इकतीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 25, पूर्वी सिंहभूम दो, धनबाद एक, गुमला एक, लातेहार एक, लोहरदगा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार तिरानवे है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस पाँच सौ ग्यारह है। भारत में बीस हज़ार छः सौ इकतीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख अंठावन हज़ार तीन सौ छब्बीस है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या एक लाख पंचानवे हज़ार सात सौ छियासठ है। बेरोजगार युवाओं को मुख्यमंत्री प्रोत्साहन भत्ता के तहत प्रति माह पाँच हजार देने पर विचार। तकनीकी शिक्षा प्राप्त बेरोजगार युवाओं को प्रति माह पाँच हजार रुपये प्रोत्साहन भत्ता देने के प्रस्ताव पर भी कैबिनेट में विचार हो सकता है। बता दें, मुख्यमंत्री ने पूर्व में ही इसकी घोषणा की थी और अब इस योजना को धरातल पर उतारने की कोशिश तेजी से चल रही है। संभावना है कि शुक्रवार को कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव पर चर्चा हो। गाड़ी पर नेम प्लेट लगाने पर जुर्माना। राज्य सरकार ने प्राइवेट गाड़ियों पर किसी तरह के बोर्ड अथवा नेम प्लेट लगाने को पूरी तरह से गैरकानूनी करार दिया है। ऐसा होने पर गाड़ी मालिक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए दंड लगाया जाएगा। बता दें, परिवहन विभाग ने इसे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी है। अधिसूचना के अनुसार सभी सरकारी गाड़ी पर एक ही आकार के बोर्ड होंगे, लेकिन इसका रंग अलग अलग होगा।
मान्यता रद्द कॉलेज में नामांकन। राज्य के कांके स्थित राजकीय शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय की मान्यता रद्द हो गई है। इसके बावजूद इस संस्थान में वर्ष 2020-21 सत्र के लिए नामांकन ले लिया गया। बता दें, नामांकित छात्रों को अब भविष्य की चिंता सता रही है। इसे लेकर नामांकित कई छात्र बुधवार को मुख्यमंत्री आवास पहुंचकर संस्थान की मान्यता दिलाने के लिए आवश्यक पहल की मांग की, ताकि उनका भविष्य खराब न हो। hemant Soren महादेव के दर्शन को पहुँचे। राजधानी रांची शिव की आराधना में जुटी है। बता दें, महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर रांची बम बम बोल रही है। मुख्यमंत्री hemant Soren भी महादेव के दर्शन के लिए पहाड़ी मंदिर पहुँचे। हर हर महादेव के जय घोष के बीच सबको महाशिवरात्रि की शुभकामनाएँ दी। बता दें, मौके पर सीएम का आयोजन समिति द्वारा स्वागत किया गया। दस हजार रुपये से ज़्यादा है बकाया तो जमा कर दे bijli bill. झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड शहर में फिर कनेक्शन काटो अभियान चलाने जा रहा है। बता दें, इसके लिए निगम के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने सभी विद्युत कार्यपालक अभियंता को आदेश जारी कर दिया है। आदेश में कहा गया है कि शहरी इलाके में दस हजार रुपये और ग्रामीण क्षेत्र में पाँच हजार रुपये से अधिक का बिजली का बिल जिन पर बकाया है, उनके कनेक्शन काट दिए जाएं। महाशिवरात्रि पर बाबा बैद्यनाथ में लगी आठ किलोमीटर भक्तों की कतार। फागुन मास कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि के अवसर पर गुरुवार को द्वादश ज्योतिर्लिंग में सर्वश्रेष्ठ कामनालिंग बाबा बैद्यनाथ के दरबार में शिव भक्त श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ पड़ा। बता दें, एक अनुमान के मुताबिक महाशिवरात्रि के अवसर पर लगभग दो लाख पच्चीस हजार से अधिक श्रद्धालुओं ने कामनालिंग बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण कर मंगल कामना की। 13 मार्च को आदिवासी सम्मेलन में शामिल होगा प्रतिनिधिमंडल। जयपुर में 13 मार्च को आयोजित होने वाले राष्ट्रीय आदिवासी सम्मेलन में शामिल होने के लिए झारखंड का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को राजधानी एक्सप्रेस से रवाना हुआ। बता दें, प्रतिनिधिमंडल में राष्ट्रीय आदिवासी धर्म समन्वय समिति, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, मांझी महाल आदिवासी जन परिषद, आदिवासी सरना महासभा, आदिवासी लोहरा समाज के पूर्व मंत्री देव कुमार धान, पूर्व मंत्री गीताश्री उरांव शामिल हैं। डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने लिया टीका। झारखंड के वित्त व खाद्य आपूर्ति मंत्री सह प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने गुरुवार को कोरोना का टीका लगवाया। उन्होंने सभी कोरोना योद्धाओं और 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों व गंभीर बीमारियों से पीड़ित लोगों से भी बिना किसी झिझक के टीका लगाने की अपील की। होली पर झारखंड से बिहार जाने वाली ट्रेनों में अतिरिक्त कोच। होली के मौके पर झारखंड से बिहार जाने वाले यात्रियों को इस बार परेशानी नहीं होगी। बता दें, रांची डिवीजन की ओर से इसको लेकर पर्याप्त ट्रेनों की व्यवस्था की गई है। इसमें ज़्यादातर ट्रेनें पहले से ही चलाई जा रही है। रांची डिवीजन के सीपीआरओ नीरज कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि होली के मौके पर बिहार या फिर दिल्ली जाने वाले यात्रियों को परेशानी नहीं होगी, बस वे अपना टिकट समय पर आरक्षित करा ले।
नई हाई कोर्ट को पेपरलेस बनाने की तैयारी। झारखंड हाई कोर्ट के नए भवन में सब कुछ पेपरलेस करने की तैयारी की जा रही है। बता दें, याचिका से लेकर सुनवाई तक में कागज का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। सभी मामलों की डिजिटल सुनवाई की जाएगी। प्रार्थी की ओर से दायर याचिका, प्रतिवादी का जवाब और सभी दस्तावेज डिजिटल मोड में फाइल होंगे। बता दें, सभी की स्कैन कॉपी जजों के लैपटॉप में रहेगी और लैपटॉप से ही सभी दस्तावेजों को जज देखेंगे। बिहार झारखंड का किडनैपर किंग चंदन सोनार गिरफ्तार। बिहार झारखंड में किडनैपर किंग कहा जाने वाला चंदन सोनार मध्य प्रदेश के सिंगरौली से गिरफ्तार हो गया है। बता दें, चंदन सोनार के आतंक का कारोबार देश के चार राज्य बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, गुजरात और पश्चिम बंगाल तक फैला था। लातेहार में कुएं से पंप निकालते समय बड़ा हादसा। लातेहार जिले के बालूमाथ प्रखंड के पालही गांव में गुरुवार को दर्दनाक हादसा हुआ। बता दें, कुएं के अंदर लगे डीजल पंप बंद करने के दौरान बाप, बेटे और भतीजे की दम घुटने से मौत हो गई। इस घटना के बाद गांव में कोहराम मच गया है। बता दें, ग्रामीण समझ चुके थे कि डीजल पंप के चलने से कुएं के अंदर जहरीला गैस और धुआं भर गया है। नहीं रहे पलामू के आखिरी स्वतंत्रता सेनानी नीलकंठ सहाय। पलामू के आखिरी स्वतंत्रता सेनानी नीलकंठ सहाय जी का छह मुहान के पास स्थित उनके आवास में निधन हो गया। बता दें, वे निन्यानवे वर्ष के थे। नीलकंठ सहाय जी के दिवंगत होने की सूचना मिलते ही उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी शशि रंजन तथा पुलिस अधीक्षक संजीव कुमार ने नीलकंठ सहाय जी के आवास में अंतिम दर्शन कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। सीएम ने रांची में रखी स्कूल व मदरसा की आधारशिला। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को राजधानी रांची के कांटा टोली के कुरैशी मोहल्ला स्थित इदरीस कॉलोनी में अल कुरैशी तालीमी मिशन स्कूल एवं मदरसा निर्माण को लेकर आधारशिला रखी। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि मदरसा का ऐसा मॉडल पहले नहीं देखा, ऐसा प्रयास हो कि यह झारखंड के लिए मॉडल के रूप में स्थापित हो। आप सभी को यह विश्वास दिलाता हूं कि राज्य में रहने वाले समूह और ग्रामीण से लेकर शहरी क्षेत्र में अभूतपूर्व बदलाव नजर आएंगे। रांची में जल्द दौड़ेगी सीएनजी व इलेक्ट्रिक बसें। रांची स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन की बोर्ड बैठक में निर्णय लिया गया कि कॉरपोरेशन भी रांची में सिटी बसों का परिचालन करेगा। बुधवार को प्रोजेक्ट भवन में नगर विकास एवं आवास विभाग के सचिव सह अध्यक्ष व प्रबंधन निदेशक विनय कुमार चौबे की अध्यक्षता में बैठक हुई। बैठक में श्री चौबे ने कहा कि पूरे देश में सरकारों का जोर पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देने पर है।
ऐसे में रांची शहर में बसों का परिचालन पीपीपी मोड से कराया जाए। इस पर आने वाले खर्च का वहन और मॉनिटरिंग कार्य रांची स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन करेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.